Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Pragati. जैसा कि आप लोग जानते हैं जन्माष्टमी आ रही है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करती हूं Laddu gopal की ड्रेस। ये ड्रेस मैंने बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनाई है। इसको आप 10 से 15 मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। इससे पहले मैंने दो वीडियो और बनाई हैं जिसमें मैंने आपके साथ शेयर किया है कृष्ण जी का झूला और कृष्ण जी के लिए बेड। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप जाकर वहां से चेक कर सकते हैं। चलिए आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
Laddu gopal की ड्रेस को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है नेट फैब्रिक। इसको मैंने स्ट्रिप्स में कट कर लिया है और उसके बाद मैं ये ले रही हूँ लाइट गोल्डन कलर की लेस। इस लेस को हम सुई की हेल्प से पूरे में लगा देंगे। ये देखिए मैंने इसको सुई से सिला है। आज हम इस पूरी ड्रेस को सुई धागे की हेल्प से बनाने वाले हैं। अगर आप सुई धागे का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसको ग्लू गन की हेल्प से लेस को चिपका भी सकते हैं। और जो ये मैं सुई की हेल्प से प्लीट्स बना रही हूँ, इसको भी आप ग्लू गन की हेल्प से चिपका सकते हैं छोटी-छोटी प्लीट्स की तरह। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। तो देखिए हमारी ड्रेस कुछ इस तरीके से रेडी हो गई है। लास्ट के जो दोनों कॉर्नर हैं इनको हम आपस में जॉइंट कर देंगे, सुई की हेल्प से इनको भी सिक्योर कर लेंगे। ड्रेस मैं आपको बिल्कुल सिंपल और इजी तरीके से बनाना बता रही हूँ। उसके बाद मैंने यहाँ पर उसी सेम लेस को दो छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया है और इसके किनारों को मैं आपस में जो जॉइंट कर दूँगी ड्रेस के अंदर फिक्स करने के लिए। अगर आप सुई का यूज़ नहीं कर करना चाहते हैं तो इसके साइड के किनारों को आप ग्लू गन, फेविबॉन्ड या फेविक्विक की हेल्प से चिपका भी सकते हैं। इससे पहले वाली में अपनी दो वीडियो में मैंने आपको Laddu gopal का बेड और Laddu gopal के लिए झूला बनाना बताया है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम इन दोनों लेस के टुकड़ों को अपनी ड्रेस में फ़िक्स कर लेंगे। सुई की हेल्प से अच्छे से फिक्स कीजिएगा। इस ड्रेस को आप वॉश भी कर सकते हैं क्योंकि इसमें हमने सुई धागे का यूज़ किया है। मुझे comment box में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। और अगर आप इस वीडियो से इंस्पायर होकर इस ड्रेस को बनाते हैं तो इसकी पिक्चर मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। मैं अपने आने वाले नेक्स्ट वीडियो में आपकी इस पिक्चर को अपने चैनल पर ज़रूर दिखाऊंगी। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, उसके लिंक भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं। उसके बाद सेम उसी तरीके से आगे की दोनों स्ट्रैप्स को भी हम इस ड्रेस में फ़िक्स कर लेंगे। फिक्स करने के बाद हमारी Laddu gopal की ड्रेस तो रेडी हो चुकी है। अब हम बाकी के एसेसरीज़ को भी रेडी कर लेते हैं। एसेसरीज़ को भी हम बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बनाने वाले हैं, उसको भी आप पाँच मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। अब हम रेडी करेंगे मुकुट। मुकुट के लिए मैंने सेम वही नेट फैब्रिक लिया है, इसकी भी हम प्लीट्स बना लेंगे। सुई की हेल्प से इसको हम छोटी-छोटी प्लीट्स में रेडी कर लेंगे बनाकर। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई थी तो मैं बता देती हूँ, ड्रेस का साइज़ आप अपने laddu gopal के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। मेरे laddu gopal बहुत ही छोटे थे इसलिए मैंने इतना छोटा साइज़ का ड्रेस बनाया है। आप अपने अकॉर्डिंग ही इस ड्रेस को बनाइएगा। मेरे पास कुछ ये स्टोन वाली लेस के टुकड़े हैं, इसी को यूज़ करके हम laddu gopal का मुकुट, कंगन और बांसुरी बनाएंगे। तो देखिए मुकुट के ऊपर की फ्रिल रेडी हो चुकी है। उसके बाद हम मुकुट को भी बनाकर रेडी कर लेंगे। इस लेस को फोल्ड करके बस जस्ट मैंने चिपका दिया है पीछे से और हमारा ये मुकुट रेडी हो जाएगा। एक बार चेक कर लेते हैं हमारा मुकुट ठीक साइज़ का बना है कि नहीं, बिल्कुल परफेक्ट बना है। उसके बाद जो हमने ऊपर फ्रिल बनाकर रेडी करी थी उसको हम इस मुकुट में फिक्स कर देंगे। तो देखिए हमारा मुकुट भी बन के रेडी हो चुका है। इस मुकुट को बनाने में पाँच मिनट का टाइम मुश्किल से लगा होगा और मुकुट भी रेडी हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर कंगन बना लेते हैं। कंगन बनाने के लिए सेम उसी लेस के मैंने छोटे दो टुकड़े लिए हैं और उसको मैं आपस में जॉइंट कर दूँगी। अब हम बांसुरी को भी बनाकर रेडी कर लेते हैं। बांसुरी के लिए मैंने ये टूथपिक ली है। इस टूथपिक में हम फेविकॉल की हेल्प से इस एक रो को चिपका लेंगे और ऊपर में मैंने ये फिरोज़ी रंग का स्टोन लिया है, उसको मैंने वहाँ पर फेविकॉल की हेल्प से चिपका दिया है और ये स्टोन वाली रो को भी हम इसमें चिपका देंगे। तो हमारी बांसुरी भी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। तो देखिए है ना बांसुरी को बनाने का बिल्कुल सिंपल और इजी तरीका, और ये बांसुरी हमारी ड्रेस के साथ परफेक्ट मैच हो रही है। Laddu gopal को पहने हुए ड्रेस का फाइनल लुक देखने के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। उसके बाद हम नेक पीस को बनाकर रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने सिल्वर कलर की मोती की माला का यूज़ किया है, उसको मैंने जॉइंट कर लिया है और एक फिरोजी कलर का मोती लगा दिया है ऊपर से जस्ट, और हमारा नेक पीस रेडी हो गया है। तो thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.